नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोग को ब्याज निकालने के लिए बताने वाला हूं, जिसको कि गांव में मान लीजिए कि सूद लिया जाता है। जैसे कि आपने किसी व्यक्ति से पाँच हज़ार रुपया लिया और दस प्रतिशत दस प्रतिशत की दर से छः महीने का आपका कितना ब्याज होगा, तो ब्याज को हम लोग सुद भी बोलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों छः महीने बाद आपको कितना उसको सूद देना है, ठीक है। देखिए पाँच हज़ार रुपये की दर से पाँच हज़ार रुपया है तो दस प्रतिशत की दर से आपको वो छः महीने पर देता है, तो छः महीने बाद उसको कितना ब्याज दीजिएगा, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, चलिए हम लोग इसको सीखते हैं। तो ये जो ब्याज है इसे आप दो तरीके से निकाल सकते हैं, तो दोनों मेथड काफ़ी ज़्यादा आसान है, तो आप लोग दोनों मेथड ज़रूर से ज़रूर देखें, ठीक है दोस्तों। तो दूसरा मेथड जो है काफ़ी ज़्यादा आसान है, तो उसको आप लोग ज़रूर देखें। तो सबसे पहले चलिए इसको हम लोग पहला मेथड से बनाते हैं। जैसे देखिए आपको क्या यहाँ पे बोल रहा है कि पाँच सौ रुपये का दस प्रतिशत आपको सूद ले रहा है, छः महीने बाद उसको कितना देना होगा। तो देखिए आपको सबसे पहले क्या करना है, पाँच हज़ार का जो है आपको दस प्रतिशत निकाल लेना है, पाँच हज़ार का दस प्रतिशत आपको निकाल लेना है। तो पाँच हज़ार का दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो पाँच हज़ार का का मतलब गुना दस प्रतिशत मतलब बटा में सौ, ठीक है। तो इन दो जीरो से दोस्तों इन दो जीरो को हम लोग काट देंगे। अब इसको आप लोग गुना कर लीजिए, तो पचास का गुना अगर हम लोग दस में करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों हमारा पाँच सौ, ठीक है दोस्तों। तो देखिए पच पाँच हज़ार का हमने सबसे पहले दस प्रतिशत निकाल लिया, ठीक है। अब हमें बोल क्या रहा है, छः महीने का हमें निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो पाँच सौ आया है इसमें आप लोग को सिंपली से छः में गुना कर देना है। जैसे यहाँ पे पाँच महीना का निकालना रहता तो पाँच बार गुना करते, लेकिन हमें छः महीने का निकालना है तो हम छः से गुना करेंगे, ठीक है। तो हम लोग इसको छः से गुना करेंगे तो जीरो का जीरो, जीरो का जीरो, छः पचे तीस, ये आपका तीन हज़ार रुपया जो है ये आपका सूद निकल करके आ चुका है। इसको आप लोग ब्याज भी बोल सकते हैं। तो ये दोस्त दोस्तों हमारा पहला मेथड था। सबसे पहले आपको क्या करना है, इसका देखिए पाँच हज़ार रुपये का दस प्रतिशत दर से दे रहा है, तो पाँच हज़ार का हमें दस प्रतिशत निकाल लिया। अब उसके बाद देखिए जितना भी आया अब कितना महीने के लिए हमें चाहिए, तो मान लीजिए हमारा पाँच सौ रुपया यहाँ पे आया, छः महीने के लिए चाहिए, तो हम लोग इसका इसका गुना कर देंगे, आपका आ जाएगा ब्याज निकल करके। चलिए अब हम लोग इसे दूसरा मेथड से बनाते हैं। दोस्तों देखिए दूसरा मेथड क्या है, दूसरा मेथड में देखिए एक फार्मूला होता है, ठीक है। फार्मूला क्या है दोस्तों हमारा, देखिए क्या है फार्मूला। फार्मूला क्या होता है, ब्याज बराबर देखिए हमारा क्या होता है फार्मूला। तो ब्याज बराबर क्या होता है, मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ। तो इस फार्मूले से अभी आप लोग इसे काफ़ी आसान तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग बोलेंगे यहाँ पे मूलधन क्या है, समय क्या है, दर क्या है। तो देखिए मूलधन क्या होता है दोस्तों, जो यहाँ पे पैसा आपका दिया रहेगा, जैसे यहाँ पे आपका क्या पैसा है दोस्तों, यहाँ पे आपका है पाँच हज़ार, तो ये आपका मूलधन हो जाएगा। और समय क्या हो जाएगा, देखिए जितना दिन के लिए आपको दिया गया है, जैसे यहाँ पे समय क्या है हमारा छः महीना, तो हम लोग छः को यहाँ पे लिखेंगे। अब दर क्या है, तो देखिए जितना भी आपका यहाँ पे दिया रहा है प्रतिशत, तो वो आपको यहाँ पे दर के जगह पे लिखना है, ठीक है। तो मूलधन बराबर क्या है दोस्तों हमारा पाँच हज़ार, तो हम लोग यहाँ पे पाँच हज़ार लिख लेंगे, ठीक है। अब गुना का चिन्ह है तो गुना दे देंगे। अब समय क्या है दोस्तों हमारा छः महीना, तो छः यहाँ पे लिख लेंगे। अब दर क्या है हमारा दोस्तों दस प्रतिशत, तो हम लोग यहाँ पे दस लिख लेंगे। और नीचे हमारा बट्टा में सौ लिखना है, ठीक है। अब इन दो जीरो से इन दो जीरो को हम लोग काट देंगे, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे हमारा बच गया क्या, पचास गुने छः गुने दस, ठीक है, पचास गुने छः गुने दस, तो इसको आप लोग गुना कर लीजिए, कितना हो जाएगा। देखिए दोस्तों पचास का अगर छः में हम लोग गुना करें कितना हो जाएगा तीन सौ, और तीन सौ का गुना अगर हम लोग दस में करें तो कितना हो जाएगा हमारा तीन हज़ार। तो तीन हज़ार रुपया आपका ऐसे भी सूद आ चुका है, मतलब ब्याज आपका तीन हज़ार रुपया ऐसे भी आ चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोग ब्याज को काफ़ी आसान तरीके से निकाल सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी को दबाना ना भूलें। आज के इस वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।